तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल स्टडी जोन पर दोस्तो यूपी एनेचेम 5500 पोस्ट की वेकेंसी को लेकर उमिद्वार के लगातार कमेंट आ रहे हैं उनकी यहाँ पर जो है वेटिंग लिस्ट को लेकर कि जो वेटिंग लिस्ट है वो कब तक जारी कर दी जाएगी और क्या जो वेटिंग लिस्ट है वो एक बार में पूरे उमिद्वारों के लिए जारी की जाएगी या step by step जारी की जाएगी और जो waiting list की जो process है उसमें कितना time UPNHM द्वारा लगाया जाएगा तो इसको लेकर एक बहुती बड़ी update है जो मैं आप सभी को देने वाला हूँ क्योंकि UPNHM की जो exam है वो conduct हुई result आई, score card आई, अब जो है DV की process चल रही है तो इन सभी process के बीच में क्या waiting list जारी होगी या नहीं होगी दोस्तो इसी को लेकर उमिदवार के लगतार कमेंट आ रहे हैं और waiting list में कौन-कौन से उमिदवार अपने आपको safe zone में रख सकते हैं वो भी एक सबसे बड़ा सवाल है क्योंकि जो waiting list की cut up है वो केतने पर उठाई जाएगी और almost जो है cut up क्या जा सकती है category wise इसके बारे में पूरी तरह से जानकारी आप सभी को मैं देने वाला हूँ और लगतार उमिदवारों के एक और कमेंट आ रहे हैं कि सर normalization में किस shift को लेकर जो है यहां पर सबसे ज़्यादा जो number है वो increase हो पाया है क्योंकि हमारे टेली गराम चैनल study zone slash azit पर एक poll कराया गया था और उस poll के regarding normalization को लेकर क्या update आई है वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि किस shift के अंदर उमिदवारों के कितने number जो है increase हुए है तो दोस्तो पूरे step by step मैं आप सभी को जानकारी देने भाला हूँ दोस्तो चैनल पहली वार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल study zone को जरू सस्क्राइब कर लिजेगा क्योंकि UP NHM की कोई भी नई notice हो या नई विगिती हो सारी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट किया एता है तो चलिए दोस्तो पूरे process के बारे में हम आप सभी को step by step बताते हैं दोस्तो normalization को लेकर मैं आप सभी को एक चीच बता दू क्योंकि normalization की जो अंक है वो बहुत ही ज़्यादा समान है या यह कह सकते हैं कि एक ना के बराबर ही normalization के formula को use किया गया है क्योंकि बहुत ही कम संख्याओं में number को increase किया गया है और almost जो number increase हुए है वो यहाँ पर जो है साथ तारिक की जो evening में paper था उनके यहाँ पर जो increase हुए है और एक या दो number ही increase हुए है और ज़्यादा दोस्तो increasing नहीं की गई है इस चीज को लेकर तो normalization को लेकर जो उमिदवार चींतित कर रहे थे कि हो सकता था कि normalization के process से हमारी जो है category wise जो हमारी number बढ़ेंगे तो वहाँ पर दोस्तो उस चीज का जो valuable है उमिदवारों को बिल्कुल ना के बराभर ही मिला है या कुछ ही उमिदवारों के उन shift के अंदर उन paper के अंदर उन्हें वो number increase की गई है तो यहाँ पर दोस्तो इन चीजों को आप बिल्कुल ही चोड़ दे अब जो आपका focus है वो है waiting list को लेकर की waiting list का अब तक जारी होगी दोस्तो waiting list में आप सभी को थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि जो waiting list की process है वो यहाँ पर कम से कम यहाँ पर जो है 800 से 900 के बीच में जारी होनी के संभावना आने वाली है क्योंकि कई सारे जो other state के उमिदवार है लगातार उन्होंने भी इस vacancy के लिए किया था और other vacancy के लिए भी किया था क्योंकि यहाँ पर UP-Triple SC की भी जो परिणामे आ चुकी है और उसको लेकर यहाँ पर जो विवायद है उसके चलते pending है क्योंकि दोस्तो कई लोग यहाँ DV के process में भी हटेंगे और सबसे ज़्यादा लोग जो other state से इस form को fill किये थे वो सबसे ज़्यादा इसके अंदर हटने वाले है तो यहाँ पर दोस्तो उन process में आप सभी को थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा पर दोस्तो यह confirmation है कि जो waiting list है वो आप सभी के यहाँ पर जो है 800-900 के बीच में जारी होने की पूरी संभावना है पर दोस्तो एक बार यह पूरी waiting list नहीं जारी की जाएगी step by step तीन round के अंदर जारी होने की संभावना अभी तक की बताई जारी है दोस्तो यह कोई confirmation news नहीं है जो हमारे source के माने update आ रही है उसके regarding आप सभी को यह information दी जारी है और दोस्तो जो इसकी process है वो अभी उसमें दोस्तो थोड़ा सा वक्त आप सभी को देने पड़े पर आ क्योंकि DV के बाद जो final list जारी होगी उसके बाद ही यहाँ पर आगी की process उससे पता चली की क्योंकि दोस्तो waiting list में उमिद्वारों को कम से कम एक या दो महिने का समय लगेगा उनकी waiting list जारी होने में तो दोस्तो waiting list को लेकर आप बिल्कुल ही चिंता ना करें क्योंकि आप यह माने कि जो waiting list आप सभी की जारी होगी वो 2023 के अंडर जारी हो सकती है जनवरी या फरवरी के बीच में इससे पहले दोस्तो जारी बिल्कुल ही नहीं होने वाली है क्योंकि दोस्तो संख्या आप सभी की waiting list की जरूर बढ़ते हुए आएगी और दोस्तो आप safe category में वो रह सकते हैं जिनके यहाँ पर 40 से 45 अंक बन रहे हैं वो यहाँ पर safe zone में बिल्कुल ही रह सकते हैं उनके रूल के अनुसार दोस्तो यानि कि दोस्तो waiting list यह confirm है कि 40 से 45 जिनके नंबर बन रहे हैं वही candidate waiting list में आने वाले हैं तो यहाँ पर दोस्तो यह update निकल कर आ रही थी जो आप सभी तक share किया गया कोई confusion है या कोई curious है तो comment के माद्यम से पूछ सकते हैं हमारे चलरे studies उनके माद्यम से आप सभी को पूरी साहथ है की जाई फिर मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो में तब तक लिए दोस्तो जाहिंदे